चलिए तो हम लोग बात करेंगे मध्यप्रदेश सामान्यज्ञान के बारे में। वैसे याद रखिए, मध्यप्रदेश सामान्यज्ञान को पूरा कवर कर चुके हैं और बहुत ही डिटेल से विस्तार से पढ़ चुके हैं हम लोग। और अगर आप उसे पढ़ लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपका कोई क्वेश्चन छूटेगा mp special से। तो करीब आपकी सत्रह घंटे की क्लास है वो सुपरफास्ट रिवीजन के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डली हुई है। और सत्रह घंटे की ये क्लास कवर कर लीजिए, इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। फिर चाहे आपका mppsc हो, फिर चाहे कोई व्यापम या फिर कोई स्टेट एग्जाम हो, ठीक है। तो चलिए इसमें हम लोग कुछ प्रमुख तथ्य देख लेते हैं। तो सभी राज्यों को हम लोग कवर कर रहे हैं तो यहाँ भी आपका कवर कर लेंगे। लेकिन अगर आपको विस्तार में लगता है कि आपको विस्तार में पढ़ना है तो वहाँ आपकी क्लास डली हुई है। तो सबसे पहले मैप्स में हम लोग मध्य प्रदेश की स्थिति देखते हैं। ये हमारा प्यारा भारत है। इसमें आप देख रहे होंगे बीचों बीच है आपका मध्य प्रदेश। इसकी राजधानी भोपाल है। इसकी अगर हम लोग सीमाओं की बात करें किस किस से लगती है, तो इसकी गुजरात से सीमा लगती है, राजस्थान से भी, उत्तर प्रदेश से भी, और इस तरफ आपकी छत्तीसगढ़, क्योंकि आपको पता होगा कि सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके ही छत्तीसगढ़ बनाया गया था, और यहाँ महाराष्ट्र से। तो पांच राज्यों की सीमा आपकी मध्य प्रदेश से लगती है, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र। सबसे ज़्यादा आपकी उत्तर प्रदेश से और सबसे कम गुजरात से। और याद रखिए कर्क रेखा आपकी मध्य प्रदेश से होकर भी जाती है, मध्य प्रदेश के बीचों बीच से। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। इसकी स्थापना हुई थी एक नवंबर 1956 को, एक नवंबर 1956 को। लेकिन आपको पता हो कि वर्तमान स्वरूप इसका 31 अक्टूबर सन 2000 को हुआ। कब हुआ? 31 अक्टूबर सन 2000 को, यानी कि 1 नवंबर 2000 को आपका छत्तीसगढ़ इससे अलग हो गया था। नामकरण की बात करें तो देश के मध्य में स्थित होने के कारण मध्य प्रदेश नाम इसका पड़ा। हृदय प्रदेश से भी हम लोग सम्मान इसे जानते हैं, हृदय प्रदेश के नाम से भी। स्थिति की बात करें तो देश का सबसे मध्यवर्ती भाग है मध्य प्रदेश आपका। इसकी भौगोलिक स्थिति की बात करें हम लोग तो 21 डिग्री 26 मिनट उत्तरी अक्षांश से 26 डिग्री चौवन मिनट उत्तरी अक्षांश तक, और देशांतर की बात करें तो 74 डिग्री पूर्वी देशांतर से बयासी डिग्री सैंतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है। इक्कीस छः से छब्बीस चौवन, चौहत्तर से बयासी सैंतालीस तक। इसे अपने हिसाब से आप लोग याद कर लीजिए। अगर इसके विस्तार की बात करें तो पूर्व से पश्चिम, यानी कि यहाँ से आपका यहाँ तक, पूर्व से पश्चिम 870 किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण इसकी लंबाई चौड़ाई इसकी 605 किलोमीटर है। कितना? 605 किलोमीटर। सीमाओं की हम लोग वैसे भी देख चुके हैं इसकी सीमाएं मैप्स में। उत्तर उत्तर में उत्तर प्रदेश, उत्तर पूर्व पूर्व एवं पूर्व में आपका छत्तीसगढ़, दक्षिण में आपका महाराष्ट्र, पश्चिम में राजस्थान और गुजरात देखने को मिलेंगे। अगर क्षेत्रफल की हम लोग बात करें तो तीन लाख तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन, तीन सौ आठ दो सौ बावन। याद रखिए जब तक ये छत्तीसगढ़ इसके साथ मिला हुआ था तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य था आपका मध्य प्रदेश। लेकिन आपको पता होगा जब से छत्तीसगढ़ अलग हुआ तो दूसरे नंबर पर आ चुका है, पहले पर राजस्थान। जनसंख्या की बात करें तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है। ये 2011 की जनगणना के अनुसार बता रहा हूँ। इनमें से आपके पुरुष हैं तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ छः, महिलाएं हैं आपकी तीन करोड़ पचास लाख चौदह हजार पाँच सौ तीन। दस की वृद्धि की बात करें यानी कि 2001 और 2011 के बीच जनसंख्या की वृद्धि की बात करें तो ये रही है बीस दशमलव तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अब बात करें जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग की जनसंख्या की बात करें तो ये आपकी एक करोड़ आठ लाख नौ हजार तीन सौ पंचानवे। इनमें से बालक हैं आपके छप्पन लाख छत्तीस हजार एक सौ बहत्तर, बालिकाएं हैं इक्यावन लाख तिहत्तर हजार दो सौ तेईस। लिंगानुपात की बात करें तो जीरो से छः वर्ष आयु में नौ सौ अठारह है और लिंगानुपात पुरुषों में बात करें इसमें तो इसमें आपकी नौ सौ इकतीस महिलाएं हैं प्रति एक हजार पुरुषों पर। लिंगानुपात कितना है? नौ सौ इकतीस। और जीरो से छः वर्ष की आयु में लिंगानुपात कितना है? नौ सौ अठारह। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो दो सौ छत्तीस है व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, दो सौ छत्तीस। अगर साक्षरता की बात करें तो उनहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है, जिनमें से आपके पुरुष हैं अठहत्तर दशमलव सत्तर प्रतिशत, महिलाएं हैं उनसठ दशमलव बीस प्रतिशत। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। कुल साक्षर व्यक्तियों की बात करें तो ये है आपकी चार करोड़ अट्ठाईस लाख इक्यावन हजार एक सौ उनहत्तर। इनमें से पुरुष हैं आपके दो करोड़ इक्यावन लाख चौहत्तर हजार तीन सौ अट्ठाईस, महिलाएं एक करोड़ छिहत्तर लाख छिहत्तर हजार आठ सौ इकतालीस। संभाग आपकी संभाग कितने हैं? दस। जिले बावन। नया जिला कौन सा बना हुआ है? निवाड़ी। ये आपका टीकमगढ़ से अलग करके बनाया गया है, निवाड़ी, निवारी। इसमें आपका ओरछा जो अभी टीकमगढ़ में पड़ता था, अब ये ओरछा आपका निवाड़ी जिले में पड़ने लगा है। ठीक है। विधानमंडल की बात करें तो एक सदनात्मक है, यानी कि केवल विधानसभा है। इसमें अब आपकी विधानसभा सदस्यों की बात करें तो दो सौ तीस है। लोकसभा सदस्यों की बात करें तो उनतीस है। राज्यसभा सदस्यों की बात करें तो ग्यारह है। क्या है? ग्यारह है। याद रखिए अभी आपके अट्ठाईस दो हज़ार उन्नीस में जो आम चुनाव हुए हैं सत्रहवीं लोकसभा के, इनमें अट्ठाईस सीटें आपकी बीजेपी ने जीती थी, एक सीट आपकी कांग्रेस ने जीती थी। कमलनाथ के बेटे ने छिंदवाड़ा की जीती है, नकुलनाथ ने। ठीक है। सिंधिया भी इस बार आपके चुनाव हार चुके थे, अब आपके राज्यसभा से चुने गए हैं सिंधिया साहब। यहाँ की भाषा है हिंदी। अन्य भाषाओं की बात करें तो उर्दू व अन्य क्षेत्रीय भाषा हैं। प्रमुख नगर इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन है। प्रमुख रेलवे जंक्शन की बात करें तो भोपाल, जबलपुर, इंदौर, कटनी, बीना, इटारसी, रतलाम, होशंगाबाद, शहडोल, खंडवा जंक्शन है। हवाई अड्डों की बात करें तो भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, खजुराहो। उच्च न्यायालय की बात करें तो ये आपका जबलपुर में देखने को मिलेगा। इसकी दो खंडपीठ हैं, एक इंदौर में है, दूसरी आपकी ग्वालियर में है। ठीक है। तो राज्य दिवस की बात करें तो एक नवंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय वृक्ष आपका बरगद है। राष्ट्रीय पशु आपका बारहसिंगा है। राष्ट्रीय पक्षी आपका एशियन पैराडाइज फ्लाई कैचर है। राष्ट्रीय पुष्प आपका पैरोट, पैरोट टी है। विश्वविद्यालयों की बात करें हम लोग तो इसमें डॉक्टर, सबसे पुराना आपका डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में, ये आपका उन्नीस सौ छियालीस में इसकी स्थापना हुई। विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन में है, उन्नीस सौ सत्तावन में बना। और इसके बाद आपका रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय ये जबलपुर में देखने को मिलेगा, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय इंदौर में, में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना की गई। जीवाजी विश्वविद्यालय ग्वालियर में उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना की गई। अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय रीवा में उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना की गई। बरकतुल्ला, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल में मिलेगा, उन्नीस सौ सत्तर में इसकी स्थापना की गई। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ चौंसठ में। ठीक है। उसके बाद माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय भोपाल में उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना की गई। महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय चित्रकूट सतना में है, उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई। भोज विश्वविद्यालय भोपाल में है।
खनिज उत्पादन की बात करें तो मैग्नीज ये आपका छिंदवाड़ा, मंडला, बालाघाट, झाबुआ, ग्वालियर में। हीरा की बात करें तो पन्ना, मझगांव, सतना। पन्ना की हीरे की खान आप लोगों ने सुनी होगी, चर्चा में बनी रहती है। बॉक्साइड मंडला, जबलपुर, बालाघाट। कोयला शहडोल, छिंदवाड़ा, बैतूल, होशंगाबाद। लोहा होशंगाबाद, जबलपुर, सागर, विदिशा, धार, मंदसौर। सोना बालाघाट, तांबा बालाघाट, चूने का पत्थर जबलपुर, कटनी, राजगढ़। डोलोमाइट जबलपुर, चीनी मिट्टी Gwalior, Jabalpur, Satna, Sidhi, Shahdol. Uranium Shahdol. Asbestos Jhabua, Narsinghpur. Gas Satna, Jabalpur, Betul, Hoshangabad. Graphite Betul में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। उसके बाद आगे अभ्रक, अभ्रक ये आपका छिंदवाड़ा, बालाघाट, झाबुआ, मंदसौर, होशंगाबाद। अणु शक्ति उपलब्ध है। गेरू सतना, जबलपुर, गेरू आपका सतना, जबलपुर, बैतूल, होशंगाबाद, शहडोल। सीसा मध्य प्रदेश में पाया जाता है। Tin Betul, Govindpur, Chokhada. Rock phosphate Jhabua, Chhatarpur, Sagar. Feldspar Shahdol, Chhindwara, Jabalpur. संगमरमर जबलपुर सफेद, बैतूल, सिवनी, छिंदवाड़ा, ग्वालियर में देखने को मिलेगा। ग्वालियर में आपका रंगीन और जबलपुर में आपका सफेद। कुछ स्थानों की प्रसिद्धि प्रसिद्धि के कारण भी हैं, जैसे आपका भीम बैठका, भीम बैठका, बैठका और चतुर्भुज नाथ, ये शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? शैल चित्रों के लिए। अमलाई ये पेपर मिल के लिए प्रसिद्ध है। नेपानगर ये आपका अखबारी कागज के मिल के लिए प्रसिद्ध है। सिंगरौली कोयला खदान की खदान के लिए प्रसिद्ध है। खजुराहो कलात्मक मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। भेड़ाघाट ये संगमरमर की चट्टानों के लिए प्रसिद्ध है। मझगांव हीरे की खान के लिए। पन्ना हीरे की खान के लिए। मलाजखंड ये तांबा की खान के लिए। पचमढ़ी हिल स्टेशन के कारण प्रसिद्ध है। गोंडवाना ये खनिज के लिए प्रसिद्ध है। मंदसौर अफीम उत्पादन के लिए और बांधवगढ़ अभ्यारण्य सफेद शेरों के लिए प्रसिद्ध है। अफीम याद रखिए मंदसौर अफीम के लिए है और गांजे के लिए आपका खंडवा जिला प्रसिद्ध है, ठीक है। उसके बाद है आपके पुरस्कार एवं सम्मान, इससे भी आपके क्वेश्चंस अक्सर बनते रहे हैं।
तो ये आपके पुरस्कार और सम्मान के नाम हो गए, इस क्षेत्र हो गए, इनकी धनराशि हो गई। धनराशि ये बदलती रहती है हमेशा, तो इस ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं रहती है। कालिदास सम्मान ये आपका शास्त्रीय संगीत, रूपंकर कला, रंगकर्म, शास्त्रीय नृत्य के क्षेत्र में मिलता है। शिखर सम्मान ये आपका साहित्य प्रदर्शनकारी कलाएं, रूप कलाएं में मिलता है। तानसेन सम्मान शास्त्रीय संगीत में मिलता है। तुलसी सम्मान लोक एवं पारंपरिक कलाओं के लिए मिलता है। धनराशि याद रखिए जो भी करंट में बढ़ती रहती है, इसलिए कोई स्थिर नहीं रहती है इनकी। लता मंगेशकर पुरस्कार इस सुगम संगीत के लिए दिया जाता है। जवाहर नेहरू जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार ये आपका आधारभूत विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में दिया जाता है। उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुआ था। विकास इंजीनियरिंग, विकास और इंजीनियरिंग विज्ञान के लिए। फिर आपके मैथिली शरण गुप्त सम्मान यह आपका आपका हिंदी कविता के क्षेत्र में दिया जाता है। कबीर सम्मान भारतीय कविता, इकबाल सम्मान उर्दू साहित्य के लिए, महात्मा गांधी सम्मान गांधी दर्शन के अनुरूप सामाजिक कार्य के लिए आपका दिया जाता है महात्मा गांधी सम्मान। फिर आपका शरद शरद जोशी सम्मान ये आपका हिंदी व्यंग्य लेखन के लिए दिया जाता है। कुमार गंधर्व सम्मान युवा शास्त्रीय संगीतकार के को दिया जाता है। किशोर कुमार सम्मान ये आपका संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। देवी अहिल्याबाई सम्मान विशेष क्षेत्र में दिया जाता है। रामचंद्र शुक्ल पुरस्कार ये आलोचना के क्षेत्र में दिया जाता है। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी पुरस्कार ये व्यंग्य ललित निबंध, संस्मरण, रेखाचित्र, यात्रा वृत्तांत, आत्मकथा, डायरी, पत्र, रिपोर्ताज, इन सभी क्षेत्रों में दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की प्रमुख पैदावार यानी कि फसलों के बारे में और उनके क्षेत्रों के बारे में। गेहूं ये आपका ग्वालियर, सागर, रतलाम, मंदसौर, विदिशा, उज्जैन, गुना, रीवा, होशंगाबाद, देवास, सीहोर, झाबुआ, इंदौर, सतना, जबलपुर और खंडवा में देखने को मिलेगा। चावल ये आपका बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, रीवा, सीधी, सतना, सहडौल, डबला, डबरा, ग्वालियर। ज्वार की बात करें तो मंदसौर, नीमच, रतलाम, उज्जैन, राजगढ़, शाजापुर, देवास, खंडवा, खरगोन। एक खंडवा वही है जिसमें गांजा आपका देखने को मिलता है, खरगोन। चना, चना आपका मंदसौर, नीमच, विदिशा, गुना, सीहोर, झाबुआ, देवास, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, रतलाम, होशंगाबाद, नरसिंहपुर, जबलपुर, रायसेन, टीकमगढ़, हरदा, भिंड, मुरैना में देखने को मिलेगा। अफीम आपकी मंदसौर, गन्ना आपका उज्जैन, सीहोर, जावरा, शाजापुर, डबरा, शिवपुरी, मुरैना। कपास की बात करें तो इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन, धार, भिंड, मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, छिंदवाड़ा, भोपाल आदि में देखने को मिलेगा। अरहर, तुअर ये आपका छिंदवाड़ा, भिंड, इंदौर, उज्जैन, देवास, खंडवा, रीवा, सतना, सागर, दमोह, छतरपुर, पन्ना, टीकमगढ़, धार, ग्वालियर, मुरैना, भोपाल में देखने को मिलेगा। मूंगफली की बात करें तो मंदसौर, नीमच, खरगोन, धार में देखने को मिलेगी। तिलहन, तिल और तिलहन तिल ये आपका छतरपुर, होशंगाबाद, शिवपुरी, सीधी में। अलसी की बात करें तो बालाघाट, सतना, रीवा, होशंगाबाद, झाबुआ, सागर, गुना, पन्ना में। गांजा की बात करें तो ये खंडवा जिले के टिगरिया, बड़गांव, गुर्जर, जामली, लाइनपुर, रुस्तमपुर में देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात कर लेते हैं। ये आपके राष्ट्रीय उद्यान का नाम हो गया, क्षेत्रफल हो गया वर्ग किलोमीटर में, ये आपका जिला हो गया है और मुख्य वन्यजीव जिस जो पाए जाते हैं उसमें उनके नाम हो गए। ठीक है, बांधवगढ़ इसका क्षेत्रफल है आपका चार सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर, ये उमरिया जिला में देखने को मिलेगा। बाघ तेंदुआ, बाघ तेंदुआ, चीतल, गौर, नीलगाय, मुंजक, हिरन आदि देखने को मिलेंगे। फॉसिल जीवाश्म ये सत्ताईस वर्ग किलोमीटर में है, मंडला में देखने को मिलेगा। पादप जीवाश्म यहाँ देखने को मिलेंगे। कान्हा किसली नौ सौ चालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, मंडला जिले में। यहाँ आपको बाघ तेंदुआ, बारहसिंगा, गौर, सामर, कृष्णमृग, मात्रक मृग, जंगली कुत्ता चीतल, जंगली कुत्ता चीतल, शेर, वायसन आदि देखने को मिलेगा। माधव ये तीन सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है शिवपुरी में। तेंदुआ, साबर, चीतल, नीलगाय, चिंकारा, जंगली सुअर, प्रभावी प्रवासी पक्षी, मगरमच्छ आदि देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपका है पन्ना। पन्ना में आपका पाँच सौ तैंतालीस किलो वर्ग किलोमीटर में, ये पन्ना छतरपुर दोनों में फैला हुआ है। बाघ तेंदुआ, साबर, चीतल, चिंकारा, भालू आदि देखने को मिलेंगे। पेंच एच दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में सिवनी छिंदवाड़ा में फैला हुआ है। बाघ तेंदुआ, साबर, चीतल, गौर, मुंजक, हिरन, नीलगाय, जंगली सुअर आदि। सतपुड़ा पाँच सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर में होशंगाबाद है।
में है बाघ, तेंदुआ, गौर, चीतल, सांबर भालू, मुंजक हिरण, नीलगाय आदि देखने को मिलेंगे। वन विहार ये चार दशमलव पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है भोपाल में। मध्य प्रदेश के सभी वन्य प्राणी। संजय ये आपका चार सौ संतानवे दशमलव तीन सौ नौ वर्ग किलोमीटर में सीधी में। बाघ, तेंदुआ, चीतल यहाँ देखने को मिलेंगे। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए, मध्य प्रदेश के जो भी एग्जाम होते हैं जैसे कि mppsc, इसमें आपने देखा होगा कि सौ क्वेश्चंस आते हैं जिसमें से आपके पचास से पचपन क्वेश्चन mp स्पेशल से रहेंगे, यानी कि एमपी के बारे में। तो आपका इतने से काम नहीं चलेगा एमपी के लिए, तो आप उसे क्लास को देख लें, उसमें पूरा अपडेट करके बताया गया है दो हज़ार उन्नीस तक का, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस पूरा बताया गया है उसमें, तो वहाँ पढ़ लें अच्छे से, सभी जो भी नए अपडेट हुए हैं उनके बारे में भी पता चल जाएगा। मध्य प्रदेश में औद्योगिक एवं विकास से संबंधित संस्थाओं की बात करें तो ये संस्था कार्यालय हो गए, स्थापना वर्ष हो गए, इनका उद्देश्य की बात हो गई, जिस उद्देश्य से इसे बनाया गया। मध्य प्रदेश औद्योगिक निगम भोपाल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाई गई। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इसका, इसका जो उद्देश्य है उसका है सहकारी उद्योगों का संचालन और संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों की स्थापना में सहायता की बात। मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम ये भोपाल में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक प्रकार की सहायता इसमें दी जाती है। फिर आपका मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम भोपाल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई। निजी व सहकारी क्षेत्रों के उद्योगों के लिए कच्चे माल की आपूर्ति और उत्पादन में व्यापार सहायता देना इसका काम है। मध्य प्रदेश निगम इंदौर, इसकी स्थापना आपकी उपयुक्त वित्तीय सहायता के रूप में दी जाती है इसके तहत। उसके बाद है आपकी मध्य प्रदेश हस्तशिल्प निगम भोपाल, ये उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। हस्तशिल्प का विकास सुनिश्चित करना इसका काम है, इसके उद्देश्य के लिए इसकी स्थापना की गई। फिर है आपका मध्य प्रदेश टेक्सटाइल निगम इंदौर, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तर में की गई थी। इसका उद्देश्य है आपका सूती कपड़ों की मिलों का संचालन करना। फिर है आपका मध्य प्रदेश एग्रो इंडस्ट्रीज निगम भोपाल, इसका उद्देश्य है कृषि पर आधारित उद्योगों का विकास सुनिश्चित करना। फिर है आपका मध्य प्रदेश माइनिंग कॉरपोरेशन भोपाल, इसका उद्देश्य है बहुमूल्य खनिजों के अनुसंधान, उत्खनन एवं व्यापार में सहायता देना। फिर आपका मध्य प्रदेश निगम भोपाल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई। छोटे उद्योगों का उत्पाद निर्यात करने की अवस्था सुनिश्चित करना।
मध्य प्रदेश फिर है आपका मध्य प्रदेश हैंडलूम हैंडनालय संचालन भोपाल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई। हैंडलूम के अतिरिक्त पावरलूम औद्योगिक समितियों की स्थापना करना, उनके वित्तीय व्यवस्था करना और उनके विकास में सहयोग देना इसका काम है। फिर आपका मध्य प्रदेश एवं ग्रामोद्योग बोर्ड भोपाल में है। इसका उद्देश्य है खादी वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ावा देना। ये आपके कुछ मध्य प्रदेश के प्रमुख समाचार पत्र हैं। समाचार पत्र हो गया, प्रकाशन स्थल हो गया जहाँ से निकलता है, जैसे नई दुनिया, ये आपका इंदौर और भोपाल से निकलता है। भास्कर, ये आपका उज्जैन भोपाल जबलपुर ग्वालियर से निकलता है। नवभारत जबलपुर भोपाल, आज ग्वालियर से। जागरण रीवा भोपाल से। फिर आपका प्रसारण, ये झाबुआ रतलाम, अग्रदूत भोपाल जबलपुर, स्वदेश ये आपका इंदौर से। इंदौर इंदौर समाचार ये इंदौर से। शांत प्रकाश ये भी इंदौर से। आपका मध्य प्रदेश क्रॉनिकल ये आपका भोपाल से निकलता है। कहाँ से? भोपाल से। फिर बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख अभ्यारण्य हैं, इनसे भी क्वेश्चंस आपके बनते रहते हैं। ये आपके अभ्यारण्य हो गए, इनका क्षेत्रफल हो गया वर्ग किलोमीटर में, जिला हो गया और मुख्य वन्य प्राणी हो गए जो इसमें पाए जाते हैं। बोरी, इसका क्षेत्रफल है पाँच सौ अठारह वर्ग किलोमीटर, होशंगाबाद में देखने को मिलेगा। इसमें आपके बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर, गौर, भालू, मुंजक, हिरन, नीलगाय आदि देखने को मिलेगा। फिर आपका सैलाना फलोरिकन, इसका क्षेत्रफल तीन सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर है, ये आपका रतलाम में देखने को मिलेगा। खरमोर पक्षी इसमें देखने को मिलेगा। सरदारपुर, इसका क्षेत्रफल तीन सौ अड़तालीस दशमलव बारह वर्ग किलोमीटर है, ये आपका धार में मिलेगा। खरमोर इसमें भी देखने को मिलेगा, खरमोर। सोन, इसका क्षेत्रफल तीन सौ नौ वर्ग किलो सॉरी दो सौ नौ वर्ग किलोमीटर है, ये आपका सीधी शहडोल में देखने को मिलेगा। इसमें मुख्य वन्य प्राणी मिलेंगे घड़ियाल, कछुआ, प्रवासी पक्षी आदि। सिंधौरी, ये आपका दो सौ सतासी दशमलव इक्यानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, रायसेन में देखने को मिलेगा। इसमें बाघ, तेंदुआ, साबर, चीतल, नीलगाय, चिंकारा, कृष्णमृग आदि देखने को मिलेगा। फिर है आपका राता पानी, ये छः सौ अट्ठासी दशमलव उन्यासी वर्ग किलोमीटर में है। फिर है आपका रायसेन में, ये कहाँ है? रायसेन में। इसमें आपका बाघ, तेंदुआ, साबर, चीतल आदि देखने को मिलेगा। पेंच, पेंच आपका चार सौ उनचास दशमलव उनतालीस वर्ग किलोमीटर है, ये आपका सिवनी छिंदवाड़ा में दे, में देखने को मिलेगा। बाघ, तेंदुआ, साबर, चीतल, गौर, नीलगाय, जंगली मुर्गा, मुर्गी इसमें देखने को मिलेगा।
पालपुर कूनो, इसका क्षेत्रफल तीन सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है, मुरैना में देखने को मिलेगा। इसमें आपको बाघ, तेंदुआ, सांवर, चीतल, चिंकारा, कृष्णमृग, नीलगाय देखने को मिलेगी। पानपथा, इसका क्षेत्रफल दो सौ पैंतालीस दशमलव चौरासी वर्ग किलोमीटर है, ये आपका शहडोल में देखने को मिलेगा। इसमें आपको बाघ, तेंदुआ, सांवर, चीतल, नीलगाय, मुंजक हिरन, चौसिंगा, भालू देखने को मिलेगा। पचमढ़ी, इसका क्षेत्रफल चार सौ इकसठ दशमलव पचासी वर्ग किलोमीटर है, ये आपका होशंगाबाद में देखने को मिलेगा। कहाँ? होशंगाबाद में। होशंगाबाद में बाघ, तेंदुआ, सांवर, चीतल, चिंकारा, नीलगाय, भालू इसमें और गौर देखने को मिलेगी। फिर आपने सुना होगा नौरादेही। नौरादेही आपका इसका क्षेत्रफल दस सौ चौंतीस दशमलव बावन वर्ग किलोमीटर है, ये आपका सागर में देखने को मिलेगा। इसमें वो आपका सांवर, नीलगाय, कृष्णमृग, चीतल, भालू, चिंकारा, जंगली कुत्ता देखने को मिलेगा। फिर आपका राष्ट्रीय चंपल चंबल, इसका क्षेत्रफल तीन हजार नौ सौ दो वर्ग किलोमीटर है मुरैना में, और इसमें घड़ियाल, मगर, कछुए, ऊद बिलाव, डॉल्फिन, प्रवासी पक्षी इसमें आपको देखने को मिलेंगे। नरसिंहगढ़, इसका क्षेत्रफल संतावन दशमलव उन्नीस वर्ग किलोमीटर है, ये राजगढ़ में देखने को मिलेगा। इसमें आपका तेंदुआ, चीतल, साबर, नीलगाय, मोर, धुअर, धनेश देखने को मिलेगा। क्योनी, इसका क्षेत्रफल एक सौ बाईस दशमलव सत्तर वर्ग किलोमीटर है, देवास सीहोर में देखने को मिलेगा। तेंदुआ, चीतल, सांवर, नीलगाय आदि देखने को मिलेंगे इसमें। कैन, इसका क्षेत्रफल पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है, ये आपका छतरपुर पन्ना जिले में देखने को मिलेगा। घड़ियाल, मगरमच्छ इसमें देखने को मिलेगा। करेरा, इसका क्षेत्रफल दो सौ दो दशमलव इक्कीस वर्ग किलोमीटर है, शिवपुरी में। सोन चिड़िया, चिंकारा, कृष्णमृग, नीलगाय आदि देखने को मिलेंगे आपकी। फिर आपका घाटी गांव, घाटी गांव आपका घाटी गांव ये आपका है पाँच सौ बारह वर्ग किलोमीटर, ग्वालियर में है। सोन चिड़िया, चिंकारा, कृष्णमृग, नीलगाय देखने को मिलेगी। गांधी सागर तीन सौ अड़सठ दशमलव बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में मंदसौर में है। तेंदुआ, नीलगाय, चिंकारा देखने को मिलेगा। फैन, इसका क्षेत्रफल एक दो सौ दस, एक सौ दस दशमलव चौहत्तर वर्ग किलोमीटर है, मंडला जिले में। बाघ, तेंदुआ, सांवर, चीतल, मुंजक, हिरन देखने को मिलेगा इसमें। फिर उसके बाद आपने बगदीरा, इसका क्षेत्रफल चार सौ अठहत्तर दशमलव नौ वर्ग किलोमीटर है, सीधी जिले में। तेंदुआ, कृष्णमृग, चिंकारा, नीलगाय आदि देखने को मिलेगा। राला मंडल, ये आपका दो सौ चौंतीस दशमलव पचपन वर्ग किलोमीटर है, इंदौर में। बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांवर, गौर, भालू देखने को मिलेगा। ओरछा, ये पैंतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। पहले ये टीकमगढ़ जिले में आता था, जब से आपका निवाड़ी नया जिला बना हुआ है तो इसमें आने लगा है, ठीक है।
निवाड़ निवाड़ी में आपका ओरछा भी आता है, पृथ्वीपुर भी आता है, निवाड़ी आता है, ठीक है। बाघ, तेंदुआ, सावर, चीतल, नीलगाय, चिंकारा, मुंजक, हिरन, ये सभी देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं हम लोग ऐतिहासिक दुर्ग। इसमें आपका ग्वालियर का किला आपने सुना, धार का किला हो गया, असीरगढ़ का किला, चंदेरी का दुर्ग, गिन्नौरगढ़, रायसेन का दुर्ग, बांधवगढ़, अजयगढ़, ओरछा दुर्ग, मंडला का दुर्ग, मंदसौर का किला, नरवर का किला, ये सभी आपके ऐतिहासिक दुर्ग हैं। इससे क्वेश्चंस आपके कई बार बने हैं। प्रमुख जलप्रपात, इनसे क्वेश्चन आपके बनते रहते हैं। बहुटी जलप्रपात ये रीवा में देखने को मिलेगा, केवटी जलप्रपात ये भी रीवा में, चचाई जलप्रपात ये भी रीवा में, दुग्धधारा जलप्रपात शहडोल में मिलेगा नर्मदा नदी पर, कपिलधारा जलप्रपात शहडोल में मिलेगा नर्मदा नदी पर, धुआंधार जलप्रपात जबलपुर में मिलेगा, ये भी नर्मदा नदी पर देखने को मिलेगा। ये आपके कुछ नदियां, नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर हैं। ये नगर हो गए, ये नदी हो गई। जबलपुर आपका नर्मदा नदी, विदिशा आपका बेतवा नदी, रतलाम आपका चंबल नदी, मऊ आपका चंबल, शाजापुर आपका पार्वती नदी, निवाड़ आपका निवाड़ नर्मदा नदी, पंचमढ़ी तावा नदी और धार आपका, धार किस नदी के किनारे है बसा हुआ है? नर्मदा। शिवपुरी आपके सिंध, गुना आपका बेतवा, उज्जैन क्षिप्रा नदी के। उसके बाद शिवपुर ये आपका चंबल, राजगढ़ पार्वती, झाबुआ नर्मदा, दतिया सिंध, देवास काली सिंध, मंदसौर सिवना, सांची आपका बेतवा नदी, ओरछा बेतवा नदी, मंडला आपका नर्मदा नदी के किनारे बसा है और बालाघाट आपका वानगंगा वानगंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियां और उनके उद्गम स्थल की बात करें हम लोग तो जैसे आपकी नर्मदा नदी है, ये अमरकंटक से निकलती है, मैकाल पर्वत श्रृंखला से। महानदी आपकी सिहावा के निकट से निकलती है। ताप्ती जैसे हम लोग तापी के नाम से भी जानते हैं, ये सतपुड़ा में बैतूल पठार की मुल्ताई से निकलती है। चंबल आपकी मऊ के निकट जानापाव पर्वत से निकलती है। बेतवा आपकी विंध्य पर्वत भोपाल से निकलती है। कहाँ से? भोपाल के पास से। काली सिंध ये आपकी देवास के निकट बढ़ती बंग बागलो ग्राम से निकलती है। सिंध आपकी मालवा पठार में सिरोंज के निकट गुना जिले से। पार्वती आपकी विंध्याचल पर्वत, धसान आपकी सागर, कैन आपकी विंध्याचल में कैमूर पर्वत श्रृंखला, टॉन्स तमसा ये कैमूर पर्वत श्रृंखला, हसदो कैमूर पर्वत, तवा महादेव पर्वत, पंचमढ़ी, क्षिप्रा, उज्जैन, काकरीवाड़ी पहाड़ियों से निकलती है। ये आपके प्रमुख बांध हैं। क्या है? प्रमुख बांध।
इनसे भी क्वेश्चंस बनते रहते हैं आपके। पानी पीते रहा करिएगा, पानी आपके शरीर के लिए जरूरी है। इसमें आपका बा, बाण सागर परियोजना ये सोन नदी पर, राजघाट बांध ये आपका बेतवा नदी, बरगी बांध ये नर्मदा नदी, बारना बांध ये बरना नदी, तावा बांध तावा नदी पर, गांधी सागर बांध चंबल नदी पर। फिर आपके दर्शनीय स्थल की बात करें तो गुजरी महल ये आपका ग्वालियर में, इतदार महल रायसेन, मोती महल ग्वालियर, हवा महल चंदेरी का किला, मोती महल मंडला, बगेलियन महल मंडला, मदन महल जबलपुर, राजा अमन का महल अजयगढ़ पन्ना, जयविलास पैलेस जयविलास ग्वालियर, जहांगीर महल ओरछा, खरबूजा महल धार, राज मंदिर राजा मोहित का महल रायसेन, अशरफी महल, फिर आपका बादल महल रायसेन, दाई का महल नौखड़ा महल, रानी रूपमती का महल। ठीक है, इसके बाद आपकी कुछ परियोजनाएं हैं, इससे भी आपके क्वेश्चंस बनते रहे हैं। मध्य प्रदेश की प्रमुख परियोजनाएं, इसमें आपकी चंबल ये भिंड मुरैना मंदसौर से लाभान्वित होता है, चलदू ये मंदसौर में, भानपुरा मंदसौर से लाभान्वित होता है, भांडेर इससे आपका दतिया ग्वालियर भिंड, सिंध ग्वालियर शिवपुरी दतिया भिंड, काकेटो ग्वालियर, तिगरा बांध ग्वालियर, महसारी बांध इससे भी ग्वालियर आपका लाभान्वित होता है, हरसी बांध ग्वालियर, बरियारपुर बांगो ये छतरपुर, रनगवा छतरपुर, उर्गिल छतरपुर, राजघाट गुना शिवपुरी टीकमगढ़, मोहिनी पिकअप शिवपुरी बांध ये बालाघाट, अपर बैनगंगा बालाघाट सिवनी, माही धार झाबुआ रतलाम, कोलार इससे आपका सीहोर, क्या है सीहोर, बरना रायसेन सीहोर, हलाली रायसेन विदिशा सम्राट अशोक सागर भी बोलते हैं इसे, जामनी भिंड टीकमगढ़, बाणसागर रीवा सीधी सतना शहडोल, तवा होशंगाबाद, बरगी जबलपुर नरसिंहपुर, सोख्ता खंडवा, अपर तापी खंडवा, थावर मंडला, ये सभी इससे लाभान्वित होते हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक एवं दर्शनीय स्थल हैं, इन्हें भी देख लीजिए। पर्यटक स्थल हो गए, दर्शनीय स्थल, कालियादेह उज्जैन, भरथी गुफाएं हैं, भेलसा विदिशा, यहाँ उदयगिरी की उदयगिरी की गुफाएं देखने को मिली। खंडवा ओंकारेश्वर मंदिर है, शहडोल अमरकंटक नर्मदा का उद्गम स्थल है ये अमरकंटक से, ठीक है।
उसके बाद उज्जैन आपका, यहाँ आपका महाकालेश्वर मंदिर भी देखने को मिलेगा, जंतर मंतर भी। बावन गजा निकट इंदौर के पास है, जैन तीर्थ स्थल है। चित्रकूट एक पौराणिक स्थल है। खजुराहो शिल्पकला युक्त मंदिर है। मेहर माँ शारदा का मंदिर, ये आप चर्चा में सुनते रहते हैं, मेहर का शारदा का मंदिर। सांची बौद्ध तीर्थ प्रसिद्ध स्तूप है। महेश्वर निकट इंदौर के निकट है, भव्य मंदिर घाट है। मुक्तागिरी बैतूल ये आपका जैन तीर्थ स्थल है। जबलपुर धुआंधार जलप्रपात के कारण प्रसिद्ध है। शहडोल कपिलधारा जलप्रपात। रीवा में आपका चचाई केवटी और बहुटी जलप्रपात आपको देखने को मिलेगा। पचमढ़ी राज्य का एकमात्र हिल स्टेशन। भेड़ाघाट प्राकृतिक दृश्य विख्यात संगमरमर की चट्टानें यहाँ देखने को मिलेगी। ये आपके जबलपुर के निकट देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा, सबसे छोटा और एकमात्र जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो सबसे छोटा जिला हरदा है, सबसे छोटा संभाग होशंगाबाद है, सबसे बड़ा जिला इंदौर है। एक बात याद रखिए, क्या बात, कि अभी जो नया जिला आपका निवाड़ी बनाया गया है ये सबसे जनसंख्या में सबसे छोटा है और क्षेत्रफल में भी सबसे छोटा है। तो जो 2021 की जनगणना होगी उसमें आपका निवाड़ी जुड़ जाएगा, ठीक है। फिर आपका जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बात करें तो सबसे बड़ा जिला आपका भोपाल है। यहाँ आपकी 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। सबसे धनी घनी आबादी वाला वाली तहसील आपकी इंदौर है। यहाँ आपके आठ सौ उनतालीस व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो सबसे छोटी तहसील अजयगढ़ है। सबसे छोटा संभाग आपका होशंगाबाद देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये थी आपकी मध्य प्रदेश राज्य की कहानी, ठीक है।